ये जो वीडियो आप लोग देख रहे हैं, इसमें Imran Khan को अरेस्ट करके लेके जाया जा रहा है और पाकिस्तान के जो फोर्सेस हैं, उन्होंने इनको अरेस्ट किया। जैसे ही अरेस्ट किया जाता है, उसके बाद में सड़क पर लोग जो है वो उतर आते हैं और प्रोटेस्ट करने लगते हैं। ये वही लोग हैं जो कि तहरीक इंसाफ पार्टी के समर्थक हैं, जो कि Imran Khan के अरेस्ट के विरुद्ध जो है वो सड़कों पर आ चुके हैं। इनका प्रोटेस्ट इतना ज़्यादा होता है कि इससे लगभग आठ लोगों की मौत जो है वो पाकिस्तान के अंदर हो जाती है। Imran Khan को अरेस्ट किया गया कोर्ट रूम से, जहाँ पर इनका बायोमेट्रिक होना था। पाकिस्तान के लिए कोई नई बात नहीं है। इससे पहले भी चार प्रधानमंत्री पाकिस्तान के अरेस्ट हो चुके हैं। Imran Khan से पहले भी जो है वो कई बार प्रधानमंत्रियों के ऊपर आरोप लगे हैं मनी लॉन्ड्रिंग को लेकर, और इस बार ऐसा ही आरोप जो है वो Imran Khan के ऊपर लगा है और मनी लॉन्ड्रिंग के तहत जो है वो Imran Khan को अरेस्ट किया जा चुका है। अब रिसेंटली इस केस में यह डेवलप हुआ है कि पाकिस्तान की जो Supreme Court है, उन्होंने ये डिसीज़न दिया है कि पाकिस्तान के प्रधानमंत्री, पूर्व प्रधानमंत्री इनको रिलीज़ किया जाए और रिलीज़ करने के बाद ये कह दिया गया कि अब ये जो है वो हाईकोर्ट के अंदर जमानत याचिका दर्ज कर सकते हैं। ये जो आप लोग बिल्डिंग देख रहे हैं, ये बेसिकली एक यूनिवर्सिटी की बिल्डिंग है जिसका नाम है अल कादिर। इसका नाम आप लोग ज़रूर याद रखना। जिस ज़मीन पर यह बनाई गई है, वो ज़मीन एक व्यक्ति है जिसका नाम है मलिक रियाज। ये जो पिक्चर में आप लोग देख रहे हैं, ये व्यक्ति जो है वो मलिक रियाज है, इसी की ये ज़मीन है और इसी के ऊपर जो है Imran Khan ने अपना पंजा जो है वो चलाया था। आप लोग नाम जो है वो ज़रूर याद रखना। मलिक रियाज के बाद में मीडिएटर बनती हैं Imran Khan की पत्नी। Imran Khan की पत्नी बेसिकली डील करती है मलिक रियाज के साथ में कि जितना भी पैसा है, ज़मीन है, वो Imran Khan के हवाले कर दे और उसके बाद में वहाँ पर एक ट्रस्ट जो है वो चलाई जाएगी। बेसिकली आप लोग को पता होगा कि Imran Khan को जो अरेस्ट किया गया है वो मनी लॉन्ड्रिंग के केस में अरेस्ट किया गया है। ब्रिटेन से जो पैसा आया था, उस पैसे को बिना बताए Imran Khan ने अपने पास में रखा और ये बात जब कैबिनेट को पता लगती है तो उसके बाद में मनी लॉन्ड्रिंग का केस जो है वो Imran Khan के ऊपर दर्ज होता है और Imran Khan को अरेस्ट कर लिया जाता है। अब रिसेंटली क्या हुआ है कि पाकिस्तान की Supreme Court ने यह डिक्लेयर कर दिया है कि Imran Khan को जो अरेस्ट किया गया वो illegal तरीके से अरेस्ट किया गया है और उसके बाद में इनको इमीडिएटली रिलीज़ करने के ऑर्डर जो है वो भी यहाँ पर Supreme Court ने जो है वो दिए हैं और ये कहा कि Imran Khan अब हाईकोर्ट में, इस्लामाबाद की जो हाईकोर्ट है, वहाँ पर एक जमानत याचिका लगाए और उसके बाद में जल्द से जल्द कार्रवाई की जाए और Imran Khan को यहाँ पर रिलीज़ किया जाए। क्या यह केस यहीं तक था? Imran Khan ने यह डिक्लेयर किया कि जैसे ही मैं रिलीज़ हो जाऊँगा, उसके बाद में मैं जनता को संबोधित करूँगा।
और देखते हैं कि आगे केस में क्या डेवलपमेंट होता है। यहाँ पर आप लोग जो देख रहे हैं कि पाकिस्तान की तहरीक इंसाफ जो पार्टी है, उनके चेयरमैन के द्वारा यहाँ पर एक याचिका लगाई जाती है और अल कादिर ट्रस्ट, ये नाम जो है वो आप लोग ज़रूर याद रखना। अभी मैं आप लोगों को इस केस के बारे में बताऊँगा कि अल कादिर ट्रस्ट का केस कौन सा है, जिसके तहत Imran Khan को यहाँ पर अरेस्ट किया गया है। और Imran Khan को यह कह दिया गया कि आप जो है वो अब इस्लामाबाद हाईकोर्ट के अंदर याचिका लगा सकते हैं। देखिए, Imran Khan की जो उम्र है वो अभी लगभग सत्तर साल के आसपास में है और 1996 के अंदर इन्होंने पॉलिटिक्स को ज्वाइन किया था। और पॉलिटिक्स को ज्वाइन करने के बाद शुरुआत में जब इनकी पार्टी इलेक्शंस के अंदर आती है तो शुरुआत में इनकी जो है वो केवल सात सीट ही जो है उस पर ये इलेक्शंस लड़ते हैं और वहाँ पर भी बहुत बुरी तरीके से जो है वो 1996 के अंदर जो है इलेक्शंस हार जाते हैं। अब यहाँ पर Supreme Court के द्वारा कहा गया कि illegal तरीके से इनको अरेस्ट किया गया है। अब हम लोग इस केस के डेवलपमेंट की तरफ़ चलते हैं। देखिए बेसिकली केस क्या है। अल कादिर ट्रस्ट केस जो है वो आप लोग ये जो यूनिवर्सिटी यहाँ पर देख रहे हैं, ये बेसिकली एक ट्रस्ट है और ये जिस व्यक्ति की ज़मीन है, उस व्यक्ति से काफ़ी अच्छी डीलिंग जो है वो इन्होंने की थी। देखिए, Imran Khan जो है वो डील करते हैं ये जो व्यक्ति आप लोग देख रहे हैं, मलिक रियाज। मलिक रियाज जो है वो एक लैंड माफिया था पाकिस्तान के अंदर। मलिक रियाज को यह कहा जाता है कि भाई आप जो है वो अपनी ज़मीन हमारे नाम कर दो और हम जो है वहाँ पर एक यूनिवर्सिटी जो है वो बनाना चाहते हैं। ये जो मलिक रियाज आप लोग देख रहे हैं, इसके जो बैंक अकाउंट थे वो लंदन के अंदर थे और लंदन के अंदर जो बैंक अकाउंट के अंदर पैसा था, उस पैसे को जो है वो बेसिकली Imran Khan ने उसको कैप्चर किया और लंदन के रास्ते जो है वो पाकिस्तान मंगवाया। वो बेसिकली जो रकम थी वो 60 अरब रुपए पाकिस्तानी रुपए के अंदर थी। 60 अरब जो है वो पाकिस्तानी रुपए के अंदर थी। इसमें से लगभग 40 अरब जो रुपए थे वो तो पाकिस्तान की जो पार्लियामेंट है, कैबिनेट कमेटी है, उसके सामने इन्होंने ज़ाहिर किया, लेकिन 20 अरब रुपए जो है वो बीच में मीडिएटर के तौर पर जो है Imran Khan ने ये बताया नहीं कि वो पैसा गया कहाँ पे। तो इसी के मामले को लेकर जो है वो केस दर्ज होता है Imran Khan के ऊपर कि इन्होंने मनी लॉन्ड्रिंग जो है वो की है। अब यहाँ पर एंट्री होती है थर्ड पर्सन की और वो है Imran Khan की वाइफ। ये जो है Imran Khan की वाइफ आप लोग देख रहे हैं, ये बेसिकली डील करती है मलिक रियाज के साथ में। आप लोग सोच रहे होंगे कि सर ये केस जो है आखिरकार ओपन कैसे हुआ। बेसिकली Imran Khan की जो वाइफ है, इनकी बातचीत होती है मलिक रियाज की बेटी के साथ में और जब फ़ोन पर जो बातचीत होती है, वही फ़ोन जो टेप है वो क्या होती है कि मीडिया के अंदर आउट हो जाती है। जब वो लीक होती है, बातचीत जब लीक होती है, उस बातचीत के अंदर यह बताया गया कि Imran Khan की वाइफ जो है वो डिमांड कर रही है मलिक रियाज से एक फाइव कैरेट की एक डायमंड रिंग के बारे में, और यह भी कहती है कि इमरान जो है वो आपके केस को रफा दफा कर देंगे अगर आप वो जमीन जो है वो Imran Khan के नाम कर देते हैं।
और ठीक ऐसे ही होता है और जैसे ही ज़मीन Imran Khan के पास में आती है तो वहाँ पर अल कादिर एक ट्रस्ट जो है इसकी स्थापना की जाती है। यहाँ पर सोचने वाली बात यह है कि लगभग पाँच साल के अंदर ये जो यूनिवर्सिटी आप लोग देखते हैं, इसके अंदर केवल 32 एडमिशंस ही होते हैं। पाँच साल के अंदर केवल बत्तीस जो स्टूडेंट हैं वही इसमें एडमिशन लेते हैं। तो सीधे तौर पर ये जो ज़मीन है वो हथियाने का पूरा का पूरा जाल जो है वो Imran Khan ने बुना था और उसके अंदर जो है वो मनी लॉन्ड्रिंग के केस में Imran Khan फंस जाते हैं। कोर्ट के द्वारा क्या कहा गया? चीफ जस्टिस जो है बंडियाल, इनके द्वारा कहा गया कि it's good to see you, Imran Khan के लिए कहते हैं। तो सीधे तौर पर यह बयान जो है वो भी ये दर्शाता है कि कहीं ना कहीं पॉलिटिकली कैप्चर है वहाँ की जुडिशरी। जैसे हम लोग इंडिया के अंदर देखते हैं कि इंडिपेंडेंट काम करती है जुडिशरी, लेकिन पाकिस्तान के अंदर ऐसा नहीं है। इससे पहले भी Imran Khan के ऊपर आरोप लगे थे कि Imran Khan ने कई बार जो है वो Supreme Court के जजेस, हाई कोर्ट के जजेस जो है उनको रिश्वत देने की जो है वो पहले भी कोशिश की है। और जैसे ही Imran Khan को अरेस्ट किया जाता है उसके बाद में आगजनी होती है सड़कों के ऊपर और बहुत सारे लोग जो है वो इसमें घायल होते हैं। ये बताया गया था कि लगभग आठ जो लोग हैं वो अब तक मारे जा चुके हैं। अच्छा, मैं आप लोगों को एक ऑडियो टेप जो है वो सुनाता हूँ, Imran Khan की ही जो है उन्हीं की वो ऑडियो टेप है। बेसिकली ऑडियो टेप क्या है, वीडियो टेप है। जब उनको इस्लामाबाद की हाईकोर्ट के अंदर पेश किया गया था, उनको अरेस्ट करने से तीन घंटे पहले की ये जो है उन्होंने खुद ने ये वीडियो जो है वो रिलीज किया था। सुनिए आप लोग इसको।
ये जो आज मैं जा रहा हूँ वहाँ कोई पुलिस और रेंजर्स और एफसी इतनी बड़ी फौज लाने की मुल्क के पैसे जाया करने की कोई जरूरत नहीं है। अगर किसी के पास वारंट है, सीधा मेरे पास वारंट लेके आए, मेरे वकील होंगे, लीगल होंगे, मैं खुद ही जाके जेल में तैयार हूं जाने के लिए। मेहरबानी करें, हमें कोई इस तरह का ड्रामा ना करें, सीधी तरह वारंट दें। कोई मेरे पर केस नहीं है, कोई इस वक्त केस नहीं है, लेकिन मैं मेंटली ज़हनी तौर पर तैयार हुआ हूं कि जेल में डालना है, मैं तैयार हूं जेल में डालने के जाने के लिए, मैं जेल में जाने के लिए तैयार हूं।
वेरोनिका मैम के द्वारा एक कोर्स जो है वो लॉन्च किया गया है 2023 और 24 के लिए। आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि आप लोगों को ये सेशन कैसा लगा। आप लोगों का एक बेहतरीन कमेंट जो है वो हौसला अफजाई कर देता है। तो आप लोगों के लिए ये कोर्स जो है वो जबरदस्त डिजाइन किया है वन डबल नाइन के अंदर। ये पूरा का पूरा कोर्स आप लोगों को जो है वो लेना है। इसमें आप लोगों को कूपन कोड यूज करना है UPSC 2024, जिससे आप लोगों को डिस्काउंटेड प्राइस के अंदर ये कोर्स मिल जाएगा। जो भी स्टूडेंट UPSC 2023 और 24 के लिए तैयारी करना चाहते हैं उनके लिए कुल चार सेशंस जो है वो डिजाइन किए गए हैं। One two three four overview, prelims, mains and interview और आंसर राइटिंग सेशन जो है वो आप लोगों के लिए रखे गए हैं। तो ये एक तरीके से ब्लूप्रिंट है आप लोगों को एग्जाम का, एग्जाम को जो है वो पास करने का। चलिए मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट सेशन के अंदर, तब तक के लिए धन्यवाद, thank you, जय हिंद।